हालो प्रेंद्स ,, वेल्कम तू मैं चानल , Beimज dön मैं नव मर्शुरूम मसाला अगर चानल में थे मिलस्टाल आप बेरीड़ कम्यों व्हक्तवी आप जाएं और अगर recipe पसंद आए तो feedback देना बिल्कुल मन भूलेगा तो चलिए start करते हैं हर किसी को mushroom masala खाना बहुत पसंद है तो चलिए step by step मैं आपको इसकी recipe बताती हूँ जो बहुत ही simple है तो एक कड़ाई लेनी है आपको उसमें 4 चमच तेल गरम करना है जब तेल अच्छी से गरम हो जाए तो आप इसमें आधा चमच जीरा डाल दे उसके बाद हम कुछ खड़े गरम masala डालेंगे तो आपको अगर इसकी written recipe चाहिए तो आप मेरे description में चेक कर सकते है ये थोड़ा सा सौटे हो जाने के बाद इसमें हम दो चमच लसुन अद्रक का paste डालेंगे इसे भी हमें थोड़ा सा भून लेना है ताकि इसका कच्चापन जो है वो निकल जाए ध्यान रखे ये masala भूनते समय आपका flame जो है वो लोपे होना चाहिए ताकि मसाले जले ना और अच्छे से भून जाए उसके बाद मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज का प्याज की प्यूरी डाली है इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर ले और इसे तब तक भूनना है जब तक इसका कलर ब्राउन नहीं हो जाता उसी के बीच में मैंने यहाँ पे दो कटी हुई हरी मिर्च डाली है अब यह ब्राउन हो चुका है तो यहाँ पे मैं एक टमाटर की प्यूरी डाल रही हूँ टमाटर मैंने मीडियम साइज का लिया था अब इसे हमें अच्छी तरीके से बून लेना है ध्यान रखे अपनी ग्यास की फ्लेम जो है उससे स्लो पे रखे उसके बाद इसमें मैंने आधे चमच हल्दी पाउडर और एक चमच लाल मिर्च पाउडर डाला है लाल मिर्च पाउडर जो है वो तीकी नहीं है बिकस हमने यहाँ पे अल्रेडी हरी मिर्च का इस्तमाल किया है तो इसे ध्यान रखते हुए आप इसका इस्तमाल करें दो चमच यहाँ पे हमने गरम मसाला डाला एक चमच मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर डाला है अब इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और हम में मसाले को अच्छी तरीके से भूनना है जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता ये करने में आपको कम से कम 3-4 अब इस स्टेज में हम साफ किये हुए 250 ग्राम मश्रून डालेंगे अब हमें इस अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है उसके बाद मैंने यहाँ पे 7-8 काजू लेके उसका थोड़ा पाने डालके उसमें उसका पेस्ट बना लिया था वो में डाल ले रही हो उसमें और उसी के साथ ही स्वादा नुसार नमक इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें आपको ग्रेवी थोड़ी वाइट दिख रही है तो वो काजू के वज़े से लेकिन बहुत ही स्मूध बनेगी काजू के वज़े से इसकी ग्रेवी तो आब हम इसे ढख कर कुक करेंगे 7-8 मिनेट इन मेडियम फ्लेम तो इस स्टेज म नहीं लगी इसलिए मैं नहीं डाल रही हो अब इसे हम ढख कर पकाएंगे 7-8 मिनेट के बाद यह अच्छी तरीके से कुक हो चुकी है और आप इसकी ग्रेवी देख सकते हो बिल्कुल वाइट नहीं दिख रही है ब्राउन हो गई है तो हम मश्रूम चेक कर लेंगे कि यह और कित्मी सीजलिंग लग रही है हमारी सबजी हमारी मश्रूम की सबजी तो मैं आपको थोड़ा सा सामने से दिखा देती हूं तो चलिए मैं सर्विंग बाउन में इसे निकाल लेती हूँ आप चाहे तो खड़े जो मसाले हैं वो आप निकाल सकते हैं इस स्टेज पे मैं नहीं निकालूंगी बिकाज उससे टेस्ट और स्मेल बहुत ही अच्छे आते हैं थोड़ा सा धनिया पता स्प्रिंकल कीजे और इसे सर्फ कीजे इसे रोटी ये चावल दोनों के साथ आप सर्फ कर सकते हैं थैंक्स फोर वाचिंग